बिटा differentiation का lecture 6 है तो दिश्कों पे इस differentiation of parametric functions parametric functions क्या होता है? सुर्से बारी चीज़ तो functions of the form जो functions आपको ऐसे निजराखने इटा y is a function of t and x is also a function of t जब y त में एक function है और x आपका t का एक कोई और function है तो बेटा, ऐसे functions को हम बोलते हैं, parametric, और देखे, x एक variable, y एक variable है, और आपका third variable बेटा, t है, यहाँ पर t को कहा जाता है, parameter, इसलिए इसको बोलते हैं, parametric functions, क्योंकि t link का कम करता है, तो इसके differentiation करते कैसे हैं, देखी, उसके लिए, आप इस equation से क्या करेंगे, बेटा, पहले, y is equal to f of t से क्या करेंगे, dy upon dt calculate करेंगे, जो क्या आपके पास क्या हैगा, f dash, और इस equation से, आप dx upon dt calculate करेंगे, जो क्या आपके पास क्या हैगा, g dash of t, now, in order to find out dy upon dx, आप क्या करतेंगे, इस equation को, इस equation से divide करेंगे, dy upon dt को, जब हम dx upon dt से divide करेंगे, तो हमें मिनेगा, dy upon dx, and that is equal to सब्सक्राइब करते हैं कि कैसे होता है जिसे देखें पहला क्यूस्ट आपको 80 और वाई देखा आपको 280 तो क्या करें इसमें यहां से मैं कर लेता हूं तो क्या आएगा आपके पास 2a देखार अगर मुझे कारना है तो मैं क्या कर दो आपको इस प्रक्टर को इस से रिवाइड नीजिए निए चेल और नीजिए चेल और दीएगा और टीएक्स और टू एको इखें निए निए दिए दिए रहाएगा आपके पास इसका solution अभी अलग लग करना आपके जद्धा अब नेक्स आपके पास है y is equal to 2b t upon 1 plus t square and x is equal to a 1 minus 3 square upon 1 plus t square जो बच्चे inverse को अच्छे से बढ़ चुके हैं वो बच्चों को पता है बिटा कि अगर मैं इसमें तोड़ा सा smart work करना अगर मैं एक मिंट के लिए मानों कि टी मेरे पास क्या है tangent theta तो जरा सोचो अगर टी को पास टेंजेंट theta माने तो y के लिए क्या हो जरा सोचिए b को अलग रखो 2 tangent theta upon 1 plus tangent square theta ये चीज़ में आपके पास क्या होती है साइन तो देखिए y का जो एक्सपेंसर था ये complex सिंपल एक्सपेंसर में ले आए और यहीं t equal to 10 theta अगर मैं इसमें संशी टूप करने तो x की वेलिए आपके पास क्या देगी a as it is 1 minus tangent square theta upon 1 plus tangent square theta you know क्या होता है boss 2 theta ठीक है तो ये आपके पास देखिए यहां से अभी मैं देखिए y function हो चुका है में इसका theta और x function किसका हो चुका theta तो theta की फूर्में differentiate कर सकता हूं गए इसी स्विए फूर्ट इटटा लिकाल लेता हूं क्या है मेरे पास 2b cos of 2 theta यहां पराउंसर कर सकते हूं यहां से अप्ता d x function theta क्या आएगा माइनस का 2a और sin of 2 theta अब जो है दोनों को divided हो देखिए इसको डिवाइडि क्या उससे तो इन दोनों का आपस में डिवाइडि करोंगे जैसे इसको आप डिवाइडि करोंगे इसको से दो से दोत हो जाएगा cancel उपर आएगा आपके पास minus इसका b ठीक है अपोन में क्या रहेगा a और नीचे हो जाएगा tangent of 2 theta now you know minus b upon a as it is what is the value of tangent 2 theta 2 tangent theta upon 1 minus 10 square theta आपके पास c value जाएगी यह आपके पास में इसका क्या है 10 एक approach तो है काम करने की देखिए एक approach और भी हो सकते है यहाँ dy upon dx है in terms of t ठीक है अभी जराइस पर द्यान दिखिए यहाँ से अगरना y upon b की value में क्या है sin of 2 theta और यहाँ से अगरना x upon a की value में क्या है 2 theta cos of 2 theta तो therefore एक बाता है x square upon a square plus y square upon b square is equal to 1 होगा बया दोनों equations का squaring करके add कर दो sin square to theta plus plus square तो बनों जाएगा और differentiate कर दो तो 2x upon a square plus 2y upon b square साथ में dy upon dx is equal to kya दोंगा 0 तो यहाँ से अगर आप dy upon dx के लिए निकालते हो तो dy upon dx के लिए अपके पास क्या ही है यह जेगा 2 से तुक्तों जेगा आपको एक पास करने का यह भी है दोनों यह प्रोज आपकी करेक्ट है लेकिन चीस पॉर्मेट में दे तो डिरेक्ट आप इसको सोल करें लेकिन तो इसको सोल करें लेकिन तो इसको पॉर्मेट करें लेकिन तो आपको एक परामेटरिक एक्वेशन देगी इसको देखें दिमाग में एक चीज याद आने चाहिए ओटमेटरिक वह भी है कि देखो साइन इनवर्स ओफ टी में अगर हम पोस इनवर्स ओफ टी एड़ करें तो हमारे पास पाई एपॉन टू आता है इनवर्स में आपने इसको पढ़ा है तो इस कोंसेट का यूज करेंगे हम यह चाहेंगे कि दोनों एड़ होगे अब देखो बेटा यह दोनों चीजे किसमें है पावर में और यह दोनों कब एड़ होगी जो मल्टिप्ला होगी तो किस से एक हिंट मिलगा आपने ने उननंट इग्वेशन की करो लो एक्सकी वाई-सकी मिलट्प्लाई करोगे तो क्या रहेगा यह भी रूट में और एक depends मुंटीप्लाई इक पावर कॉशी तो एक पॉशी करो जो होगी तो जोंप सांग प्राइक आपके पास कितना है तो तो आल एक है वाय का गब हैगा d y upon t x and that is constant तो differentiation क्या रिए 0. from here you can write d y upon t x is equal to minus y upon x बहुद इएलेगे चिटाए नाओ proceed towards solution number 4 देखेबिगा tangent y is equal to 2t upon 1 minus t square and sin x is equal to 2t upon 1 plus t square यहा से यहा रिटा y के अलिने डालो पहले, 10 तोगेदा के 10 इनवर्स लिखा जाएगा, 10 इनवर्स 2T एपन बड़ माइनस T स्क्राइब आप जानते हो बिटा क्या होता है, 2 तेन इनवर्स T और X प्वेड लिखो के क्या आएगी, साइन इनवर्स के अदर 2T एपन बड़ प्लस T स्क्राइब, और that is also 2T एपन इनवर्स T तो इन दोलो एक्वेशन से क्या समझ गा रहा है, जो वेले y की, वही वेल्यो एक्स की, देरफोर y is equal to x, देरफोर y is equal to x, so dy on dx is equal to 1. अब similar equations यह प्राको बेकेसें बोल्ट देंगा मीटा, वो सर्मन्ता को इसके पर प्रेक्टिस करने